हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे EAS-W vs LIO-W full stats plus info, यानी कि easterns women vs lions women के बीच जो GLOBAL WOMEN T20 का मैच नंबर 1 खेला जाना है। ये मैच जो है 4 जनवरी को दोपहर के 12:30 बजे से मैच स्टार्ट होगी। वेन्यू जो रहेगा आयरन विलेजर क्रिकेट क्लब प्रिटोरिया का रहने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो देखिए यहाँ पे जो है लगभग 3-4 साल से कोई भी ऑफिशियल मैचेस नहीं हुए हैं। यहाँ पे लास्ट मैच जो है 2020 में आयरलैंड ए और एक जिम्बाब्वे या फिर Namibia, Ireland A plus Ireland A versus जो है जिम्बाब नामीबिया के बीच यहाँ पे मैच हुआ था, जहाँ पे 20-20 ओवर में 200 रन का स्कोर बन रहा था यहाँ पे। तो यहाँ पे स्कोरिंग देखने को मिला है, प्लस पेसर्स को हेल्प है। आपको बता दूं कि साउथ अफ्रीका के जितने भी पिच, जितने भी पिचेस है लगभग पेसर्स को ही हेल्प करती है। आप जितने भी पिच उठा के देख लीजिए वहाँ पे स्पिन थोड़ी सी कम है, इस कारण से आपको रन भी यहाँ पे बनते हुए दिख सकते हैं। ओमेन मैचेस है तो मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ 120 के आसपास, क्योंकि वहाँ पे जब जिम्बाब्वे नामीबिया और आयरलैंड का जब मैच हुआ था तो वहाँ पे 200 प्लस का स्कोर 3 मैच खेले गए थे 2020 में, वहाँ पे बन रहे थे। तो यहाँ पे एवरेज स्कोर आप 100 प्लस के आसपास मान के चलेंगे। और ये मैच में आपको इन्वेस्ट पहले नहीं करना है, क्योंकि लाइनअप भी हो सकता है कि ना मिले। तो इस केस में अगर पहला मैच अगर सही जाता है, सही तरीके से होता है, क्योंकि ये मैच लाइव भी नहीं रहेगा, आपको सिर्फ अपडेट मिलेगी, तो इस कारण से इस मैच में इन्वेस्ट भी कम करना है। और बाकी जो भी चीज़ें होगी पहले मैच के अनुसार, अगर पहला मैच सही जाता है तो सेकंड मैच भी कवर करूंगा, नहीं तो फिर नहीं करूंगा। फोकस जो करने हैं प्ले स्टेशन पर करने हैं, बाकी जो भी अपडेट या टीम वगैरह रहती है ये आपको टेलीग्राम में मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाएंगे। इनके आप बात कर ले ईस्टर्स वोमेन्स की, तो देखिए ईस्टर्स वोमेन की टीम थोड़ी सी बेटर लग रही है सामने वाली lions women की टीम से, क्योंकि इनके टीम में थोड़े से आप देखेंगे कि इंटरनेशनल दो प्लेयर्स दोनों टीम में है, दो, दोनों के तरफ आप देखेंगे एक जापान की प्लेयर्स और एक नामीबिया की, प्लस ईस्टर्न के तरफ से, ईस्टर्न वोमेन्स के तरफ से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको डोमेस्टिक लेवल पे के प्लेयर्स भी मिल जाएंगे, जैसे इरिका ओडा जो कि इंटरनेशनली खेलती है जापान वोमेन्स के लिए, और ये डोमेस्टिक लेवल पे जो है बॉलिंग भी करती है। यही मैं लिखा हूँ, she also bowls in domestic matches. तो ये डोमेस्टिक अपने जब जापान के लिए ये खेलती है, जापान में क्लब मैचेस ये हो गए तो वहाँ पे ये बॉलिंग भी करती है, बट इंटरनेशनली ये सिर्फ ओपन करती है और अच्छी खिलाड़ी है, आपके टीम में बिल्कुल रहने चाहिए। इनके तरफ से देखेंगे जो कि इरिका I think की ओपनिंग करनी चाहिए, और इनके साथ ओपन आ सकती है एलिशिया रड रडोल्फ जो कि आपके लिए ओपन करेगी। लास्ट के 3 डोमेस्टिक मैचेस जो अच्छे लेवल के होते हैं टी ट्वेंटी के अंदर, तीनों मैचेस में ओपन किए है, प्लस सी जो है ये चार चार ओवर की गेंदबाजी करके विकेट भी लिए। तो सी बी सी के अच्छे ऑप्शन है ये खिलाड़ी, सबसे बेस्ट ऑप्शन में से एलिशिया रडोल्फ रहने वाली है।
इनके साथ देखिए हो सकता है कि ये ओपन आए, फिर अलेसिया रोडल्फ आए या फिर एरिका ओडा, इन तीनों में से कोई दो ओपन आएगी और एक जो है थोड़ा सा नीचे भी आ सकती है। तो इनके तरफ से देखेंगे पमोलियो मार्सिलोआनी, ये आपके लिए I think कि मेरे हिसाब से वन डाउन आने चाहिए या फिर ओपन भी कर सकती है। तीन लास्ट के तीन डोमेस्टिक टी ट्वेंटी मैचेस में जो अच्छे लेवल के होते हैं वहाँ पे एक मैच में फोर्टी फोर की नोक है, बाकी दो मैच में डक पे आउट हुई है। इनके बाद इनके पास आ जाएगी नामीबिया की प्लेयर्स जो नामीबिया के लिए खेलती है और वोमेन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल देखेंगे विकेट कीपर बल्लेबाज है, अड़तीस मैचेस में एक सौ उनहत्तर रन है और ग्यारह के एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देख लेंगे पाँच छः छः पाँच से छः मैचेस में आपको लास्ट के दो से तीन मैचेस में इनकी बॉलिंग भी देखने को मिलेगी। लास्ट के कुछ मैचेस में ये विकेट कीपिंग नहीं कर रही थी तो बॉलिंग भी की थी इंटरनेशनली, उगांडा वगैरह के साथ मैच था तब ये बॉलिंग कर रही थी, तो यहाँ पे भी अगर विकेट कीपिंग ना करे तब ये बॉलिंग कर सकती है। नंबर फोर टू फाइव यानी कि नंबर जो है वन डाउन या टू डाउन एक्सेप्टेड है थेल्मा मखाबोला, जो कि रिसेंट फॉर्म आप इनके देख लेंगे तीन मैचेस के जीरो पाँच चौंतीस है, नंबर चार पे ही खेली है, तो यहाँ पे आप एवरेज ही मान के चलेंगे इनको। ये सारे अच्छे लेवल की अच्छे लेवल से खेली है, इस कारण से यहाँ पे ज़्यादा इन लोगों का डाटा उपलब्ध नहीं है, बाकी ओडीडी का डाटा उपलब्ध है, बाकी यही इसी बेसिक पे हम अपनी टीम भी बनाएंगे। मिकाला एडवर्ड्स जो कि बॉलिंग सेक्शन में है, आप देखेंगे रिसेंट फॉर्म नंबर पाँच पे आके तीन रन प्लस चार ओवर की गेंदबाजी, यहाँ पे चार ओवर की गेंदबाजी एक विकेट, यहाँ पे देखेंगे तीन ओवर की गेंदबाजी दो विकेट। नंबर पाँच पे ये बल्लेबाजी करती है, बल्लेबाजी से तो कुछ खास नहीं की है, वैसे लास्ट मैच में not out भी थी और विकेट टेकिंग बॉलर है, बिल्कुल आप इनको लेके चलेंगे और सीबीसी भी करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में एक ऑलराउंडर प्लेयर्स आपको मिलेगा, इनको बिल्कुल लेना है। इनके बाद आपके पास आ जाएगी काइलिया क्रेग, ये खिलाड़ी जो है टीम की कैप्टन थी, पिछले सीजन जब डोमेस्टिक लेवल पे खेल रही थी तो टीम की ये कैप्टनसी कर रही थी। अब मैं आपको बता दूं ये डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर नंबर छः और नंबर पाँच छः के आसपास खेली है, बट जो ओडीडी खेल के आ रही है वहाँ पे ये दोनों मैचेस में ओपन की है। तो ये चीज़ देखिएगा कि देखिए डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में जो अच्छे लेवल पे खेली है वहाँ पे देखिए मिडिल ऑर्डर में है, बट ओडीडी में जो है ओपनिंग आई है, तो मेरे हिसाब से जो टी ट्वेंटी में खेली है उसी हिसाब से बल्लेबाजी आनी चाहिए, नंबर मिडिल ऑर्डर में इनका बल्लेबाजी रहना चाहिए। खिलाड़ी वैसे ठीक ठाक है, थोड़ा नीचे बल्लेबाजी है, इस कारण से मैं इग्नोर करूँगा। एशले वैन बैक है, left arm orthodox spin bowler, आप देखेंगे ये गेंदबाजी पूरी पूरी ओवर लगभग की है, नंबर सात छः के आसपास जो है बल्लेबाजी भी कर लेती है, दो मैचेस में not out गई है अपने पहले और तीसरे मैच में, बट गेंदबाजी पूरे पूरे की है, विकेट थोड़ा सा कम मिला है और यहाँ पे पहले कुछ मैचेस में विकेट कम मिला है, बट आप ओडीडी प्लस टी ट्वेंटी जो अच्छे लेवल पे ये सारे मैचेस खेली है आप देखेंगे तो लास्ट के कुछ मैचेस में फिर विकेट इनको मिले थे, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट। तो जब भी विकेट लेती है दो से तीन विकेट और नहीं लेती है तो सीधे जीरो विकेट जाती है। पाइटन कॉपिन ये भी अच्छे लेवल पे खेली है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के देखेंगे दो मैचेस में विकेट लेस गई है, दो और तीन ओवर की है। ओडीडी के अंदर भी विकेट लेस ही ज़्यादातर जा रही थी, एक आधी लास्ट के मैचेस में दो और एक विकेट लिए है, ट्राइबल रहेगी, सिलेक्शन कम है। लैंड्रे बेंटली लोग इनको इग्नोर कर रहे हैं, बट ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से रहेंगे। चार ओवर की गेंदबाजी करेगी, right arm medium pace bowling करके देगी। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर लास्ट के तीन मैचेस में दो विकेट है, अच्छी गेंदबाजी की है अच्छी इकोनॉमी के साथ।
इनके साथ यहाँ पे अंडर 16 की एक डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के प्लेयर्स मिलेगी, कनालो मोकाइना, जो कि लास्ट के दो मैचेस देखेंगे तीन और दो ओवर की गेंदबाजी की है। I think कि मेरे हिसाब से खेलने चाहिए डोमेस्टिक, क्योंकि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का जो ट्रायल्स हुआ था उनमें तीन ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट निकाली थी। और ये ओपनिंग में बॉलिंग करती है, आपके न्यू बॉल से पहला या दूसरा ओवर करते हुए जरूर दिख जाएगी अगर खेलती है तो। ये ग्यारह प्लेयर्स मेरे हिसाब से खेलने चाहिए। इनमें अगर मैं बात करूँ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की तो यहाँ से एरिका ओडा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है जो कि जापान के प्लेयर्स है। एलिसा रडफोल जो कि आपकी टीम के सी बी सी भी होने चाहिए, ये दो प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हैं। इनके बाद नामीबिया की जो ये खिलाड़ी है मेजरली गुरासिस, ये इंपॉर्टेंट है, तीन प्लेयर्स हो गए। मिकेला एडवर्ड्स चार हो गए और यहाँ से एजले वेनवाक पाँचवां ऑप्शन है। छठे ऑप्शन में लेंड्रा बेंटेले आप ले सकते हैं इनको, और यहाँ से आपके लिए गेम चेंजर पी कोपिन रहने वाली है और कनेलियो मोकाइना। बाकी यहाँ से बेंच में जो मैंने दो प्लेयर्स को रखा हूँ, तेरह प्लेयर्स का स्क्वाड है। यहाँ से मसैला को रखा हूँ जो कि अंडर सिक्सटीन लेवल पे खेली है और डोमेस्टिक ले, क्लब लेवल पे खेली है ये अंडर सिक्सटीन की, तो वहाँ पे ये कुछ मैचेस में बॉलिंग की है और कुछ मैचेस में नंबर चार पाँच पे बल्लेबाजी की है। माइक बी ब्रोस्ट ये खिलाड़ी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी ट्रायल्स में अच्छी बल्लेबाजी करके आ रही है, एक ओवर की गेंदबाजी भी की थी, तो खेलती है तो ट्राइबल रहेगी। अंडर फोर्टीन फिफ्टीन के लेवल की प्लेयर्स है, बट ट्रायल्स में अच्छा खेल के आ रही है। पांच मैचेस में पूरी गेंदबाजी भी की है, चार विकेट निकाली है अंडर फोर्टीन के लेवल पे, तो ये खेलती है तो थोड़े से ट्राइबल रहेगी। बाकी इनके अगेंस्ट जो खेलेगी लायंस वुमेन्स की टीम, इनके तरफ से देखिए मेरे हिसाब से राजीना मनाक जो है ओपनिंग कर सकती है। देखिए इनका जो है अच्छे लेवल का एक ही मैच है, रिसेंट फॉर्म ओडीडी का है जो कि छः नंबर पर के अट्ठारह रन बनाई थी, बट क्लब लेवल पे ये जो है तेईस मैचेस में चार सौ चार रन है, एक हाफ सेंचुरी है, बीस के एवरेज से, वहाँ पे ये ओपनिंग करती है, तो मेरे हिसाब से ओपनिंग करेगी। और ये विकेट कीपर भी है, तो ये खेलती है तो आपके लिए एडवांटेज रहेगा, ओपनिंग कर सकती है मेरे हिसाब से। बाकी इनके तरफ से रोबियन जो है डॉर्मेल, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए। डोमेस्टिक लेवल पे ओपन आके जो है अच्छे लेवल पे जो है तीन ओवर की गेंदबाजी भी की थी, विकेटलेस भले ही गए ये, और ओडीडी के अंदर पाँच ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट। बट यहाँ पे देखेंगे तो 2022-23 में कुछ खास ज़्यादा नहीं मिलेगा, बट 2017 से 19 में इनका फॉर्म बहुत अच्छा था। 2017 से 19 जो अच्छे लेवल के डोमेस्टिक मैचेस होते हैं वहाँ पे इनका प्रदर्शन बहुत अच्छा था, छत्तीस, सेवेंटी थ्री, थर्टी, यहाँ पे थर्टी सिक्स प्लस गेंदबाजी भी कर रही थी। तो ये खिलाड़ी आपके लिए एक सीबीसी के ऑप्शन में रहने वाली है। हाई कॉलिंग जो कि बॉलिंग बैटिंग सेक्शन में आपको मिलेगी, अच्छे लेवल पे डोमेस्टिक टी ट्वेंटी जो खेली है, चार मैचेस नंबर चार पे आके पाँच रन बनाई है और ओडीडी के अंदर देखेंगे जीरो प्लस यहाँ पे नौ ओवर की गेंदबाजी, छिहत्तर रन, दो विकेट। वहीं क्लब टी ट्वेंटी के अंदर तीन मैचेस में देखेंगे एक सौ पचपन रन है, एक हाफ सेंचुरी है और सतहत्तर का एवरेज इस कारण से दिख रहा है क्योंकि ये सारे मैचेस में जो है दो मैचेस में I think कि नॉट आउट ही गई थी, बाकी दस ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट। तो क्लब लेवल के बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं आप देखेंगे, बट यहाँ पे बॉलिंग करेगी या नहीं ये थोड़ा सा डाउट रहेगा, बट गेम चेंजर रहने वाली है क्योंकि सिलेक्शन कम है बैटिंग सेक्शन में। समांथा स्वैनपॉल है जो कि क्लब टी ट्वेंटी अच्छे लेवल पे मैचेस नहीं खेले है, सिलेक्शन हाई है बट खिलाड़ी का रिकॉर्ड ठीक ठाक लगे है तो ट्राइबल रहेगी, आप रीड कर सकते हैं, right arm medium pace bowling करके देगी।
लियाना शोनपॉयल है, इनका भी सिलेक्शन आप देखेंगे बहुत ज़्यादा है, बट ये खिलाड़ी मुझे एवरेज ही लगी क्योंकि आप इनका रिसेंट फॉर्म भी देखेंगे तो कुछ खास नहीं है, विकेट लेस ही ज़्यादातर जाती है। क्लब टी ट्वेंटी के लेवल पे जो खेली है अठारह मैचेस में दो सौ तेईस रन जरूर है, सत्रह का एवरेज है, सोलह विकेट है। यहाँ से समानता का जो है स्टेट्स अच्छा है। बाकी ये जो है ओपनिंग बॉलिंग करती है, ये जो आपको पावर, पावर प्ले के अंदर पहला तीसरा ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख सकती है। जेना ल्यूब ये खिलाड़ी आपको लेग स्पिन गेंदबाजी के लिए जानी जाती है, चार मैचेस में अंठावन रन है। ये सारे प्लेयर्स जो है ना अच्छे लेवल पे नहीं खेले है, थोड़े लो लेवल पे खेले, इस कारण से इन लोगों का स्टेट्स भी आपको अच्छा दिखेगा। लेथपो बिडली है, क्लब टी ट्वेंटी के अंदर तेईस मैचेस में दो सौ छप्पन रन है, अट्ठारह का एवरेज, एक हाफ सेंचुरी प्लस छब्बीस विकेट है। ये खिलाड़ी ट्राइबल रहेगी, सिलेक्शन कम है, ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मिलेगी। ये कुछ मैचेस में ओपन भी आई है, गेंदबाजी लास्ट के दो तीन मैचेस में थोड़ी सी कम की है, बट इससे बाद वाले मैचेस में इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की थी। थोटो थीबिटी हैं जो कि लेग स्पिन ये भी मेंशन किया गया है, बट कौन से रोल चेंजेस भी हो सकते हैं। छत्तीस मैचेस में एक सौ छत्तीस रन है, पैंतालीस विकेट है, विकेट अच्छी चटकाई है तो ध्यान रखिएगा। पूरे पूरे ओवर की है, क्लब लेवल पे खेली है तो क्लब लेवल के आपको मैं बता चुका हूँ कि अच्छे स्टेट्स भले ही दिख सकते हैं, बट यहाँ पे क्या करेगी ये कुछ कह नहीं सकते। विक्टोरिया हमानुलिया है जो कि नामीबिया के लिए खेलती है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। टी ट्वेंटी इंटरनेशनली इक्यावन मैचेस में अड़तालीस विकेट है, खिलाड़ी बहुत अच्छी है, चार ओवर की गेंदबाजी आपको देगी। इलेसा कोसुडा नारायण नायरन है जो कि जापान के लिए खेलती है, बहुत अच्छे प्लेयर्स है, दो विकेट जो है इनका फॉर्म थोड़ा सा ख़राब रहा है, बट यहाँ पे इस लेवल पे अच्छा करके जाएगी। इनके अलावा केनियो मखाये मखाके हैं जो कि आपके लिए दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अट्ठाईस उन्नीस में डोमेस्टिक लेवल पे मैचेस खेली है और ये खिलाड़ी जो है डोमेस्टिक लेवल पे खेली है, इस कारण से ये इंपॉर्टेंट बन जाती है। दो हज़ार अठारह उन्नीस ओ डी डी में पाँच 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 और चार ओवर की गेंदबाजी की थी, तो खिलाड़ी डोमेस्टिक लेवल पे खेली है तो इनका ध्यान रखिएगा। बाकी मैंने बेंच पे जो प्लेयर रखे हैं, एक विकेट कीपर को मैंने रखा क्योंकि इनके पास ऑलरेडी बैटिंग सेक्शन में एक विकेट कीपर है। न्यू मोलियो जो कि आप देखेंगे क्लब टी ट्वेंटी के अंदर दो मैचेस खेले हैं, जिनमें कि एक मैच में बल्लेबाजी आई नहीं और एक मैच में सीधे ओपनिंग आके सिक्सटी एट की नॉक खेल के गई थी, तो ध्यान रखिएगा, खेलती है तो ओपनिंग भी कर सकती है और आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेगी और विकेट कीपिंग करती है तो एक एडवांटेज जरूर रहेगा, तो ध्यान रखिएगा। टोकोलोको मोटसेपे को यहाँ पे जो है मैं बेंच पे रखा हूँ। क्लब टी ट्वेंटी के अंदर दो मैचेस में सैंतीस रन है, चार ओवर की गेंदबाजी है, एक ही मैच में चार विकेट लेके गई है और दूसरे मैच में फिर कुछ नहीं किए, तो ये थोड़ा सा देख के चलिएगा। बाकी जो भी चीज़ें हैं वो अपडेट मैं आपको टेलीग्राम में दे दूंगा। बाकी अब चलता हूँ मैं अपने डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दो प्लेयर्स मिलेंगे, एन मोलेफे और एम ग्रासेस। देखिए एन मोलेफे एक मैच में दो मैचेस का मेरे पास स्टेट्स है, वैसे मैचेस और भी खेले हैं बट जो थोड़े से अच्छे लेवल के हैं मैं उसी को मेंशन किया हूँ। एन मोलेफे जो है ओपनिंग भी की है एक मैच में और एक मैचेस में बल्लेबाजी करने भी नहीं आई है, और जिस मैच में ओपनिंग की है वहाँ पे अच्छी ओपनिंग की है। बट मैं यहाँ पे एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी जो कि इंटरनेशनली खेलती है, मैं एम ग्रासेस नामीबिया के खिलाड़ी है, मैं इनको लेके जा रहा हूँ।
बॉल बैटिंग सेक्शन में आपको बहुत सारे प्लेयर्स मिलेगी, जैसे कि आपको आर ड्रोमेल और ई ओडा, ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो प्लेयर सबसे पहले इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, मैं आपको सबसे पहले वो चीज़ें बताता हूँ। एम गोरासेस यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, आर ड्रोमहेल और ई उडा, ये दोनों प्लेयर्स जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे बैटिंग सेक्शन से। ऑलराउंडर सेक्शन से अगर ए एस स्वान पॉल को मैं हटा दूँ तो ए रॉल्फ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, ए वन बैक इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है। एम भी रोस्ट जो है आप ट्राई कर सकते हैं, ये भी अच्छी प्लेयर्स है, बट अच्छे लेवल पे नहीं खेली है तो इस कारण से मैं इनको हटा रहा हूँ, बट क्लब लेवल पे बहुत अच्छा रिकॉर्ड इनका है। बाकी यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है भी हिमालय, ई कुसा डनर, एम एडवर्ड्स और एल बेंटली, ये जो है आपके पास चार प्लेयर्स तो बॉलिंग सेक्शन से, दो प्लेयर्स आपके पास ये ऑलराउंडर सेक्शन से, दो प्लेयर्स बैटिंग सेक्शन से और एक प्लेयर्स जो है विकेट कीपिंग सेक्शन से। ये नौ प्लेयर्स तो आपके टीम में होने ही चाहिए। बाकी आपके पास दो ऑप्शन बचा है। देखिए वैसे तो ऐप कॉलिंग का जो है रिकॉर्ड लगभग लगभग ठीक है, रिसेंट टाइम में थोड़ी सी बॉलिंग कम की है, बट ये अच्छे लेवल पे खेली है, तो ये एक ट्राइबल पिक है और मैं अभी के लिए इनको ही लूँगा। बट यहाँ पे आर मनक इनके विकेट कीपर बल्लेबाज, ये खिलाड़ी भी ठीक ठाक है, इनको ट्राई कर सकते हैं। एम असले वैसे ओपनिंग करती है, बट यहाँ पे मेरे पास ई उडा और यहाँ पे ए रडोल्फ है, तो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि इनका बल्लेबाजी ऑर्डर नीचे जा सकता है, या फिर ये अगर ओपनिंग करती है तो फिर यहाँ से ई ओडा और यहाँ से ए रडोल्फ में से कोई ओपनिंग फिर नहीं करेगी, तो इस केस में आप इनको लेना चाहते हैं तो ले ले सकते हैं। यहाँ से जो है आपके पास सामांथा स्वान पॉयल है जो कि क्लब लेवल पे अच्छी रिकॉर्ड रखती है, अच्छे लेवल पे नहीं खेली है। एल स्वान पॉयल का एवरेज रिकॉर्ड है, ओपनिंग बॉलिंग करती है, बल्लेबाजी नंबर पाँच छः पे आ सकती है। बाकी यहाँ से एम भी रोस्ट का अच्छा है। जे ल्यूब आपके लिए एक गेम चेंजर रहेगी, ध्यान रखिएगा। अच्छी इनका भी रिकॉर्ड क्लब लेवल पे अच्छा है। यहाँ से आप देखेंगे तो के मकाई ने जो कि 2017-18 के आसपास ये खिलाड़ी जो है अच्छी खेली थी 2018-19 में, तो ये खिलाड़ी एक अच्छी ऑप्शन है। इनके अलावा पी कोपिन, अगर पहले गेंदबाजी आए तो पी कोपिन को मैं हो सकता है टीम में रख लूँ, और पहले गेंदबाजी आती है इनकी तो के मकाई के के मखाके को मैं लेके जा सकता हूँ। तो ये जो है अभी के लिए मैं यहाँ पे एफ कॉलिंग को लेके और समानता को लेके मैं अपनी टीम सेव कर रहा हूँ। और अभी के लिए जो मेरी कैप्टनसी ए रडोल्फ और वॉइस कैप्टनसी, मैं दोनों एक्सपीरियंस खिलाड़ी जो डोमेस्टिक लेवल पे अच्छा खेली है इनको करके जा रहा हूँ। बट आपके पास एम एडवर्ड्स का एक अच्छा बीसी का ऑप्शन है जो कि नंबर पाँच पे बल्लेबाजी प्लस चार ओवर की गेंदबाजी करेगी। इनका जो है गेंदबाजी का श्योर नहीं है, बट इनका गेंदबाजी का श्योर है, ये ओपनिंग कर सकती है, इस कारण से मैं उनको दे रहा हूँ। बाकी आपके पास ऑप्शन में ई उडा है और यहाँ से जो है यहाँ पे भी हुमानिलिया है जो कि इंटरनेशनल एक्सपीरियंस रखती है। इन सारे को आप सीबीसी कर सकते हैं। इनके मेरे हिसाब से ये वाली टीम थोड़ी सी ज़्यादा है, ईस्टर्न सोमेस की टीम थोड़ी सी फेवरेट दिख रही है, तो आप इनके एक आधी बॉलर जो है बढ़ा भी सकते हैं। इनके जगह पे आप यहाँ पे जो है पी कोपिन या फिर ये यहाँ पे एक प्लेयर्स थी, आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं। अभी के लिए मेरी जो है टीम कुछ इस प्रकार से है। बाकी जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट रहती है वो मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कराऊंगा। उम्मीद करता हूँ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ, और कुछ हेल्प है सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.